हेलो बच्चों, मेरा नाम है रितु मिश्रा। आज मैं आपको संस्कृतौनी क्लास एट में पढ़ाएंगे। बेटा, आपने अपने प्रीवियस वीडियो में इन संस्कृत की लाइनों को आपने पढ़ा है, यानी हमारा पार्ट दो का नाम है Tulsi Mahima, जिनकी कुछ पंक्तियाँ आप पढ़ चुके हैं। तो हम आगे की पंक्तियों की ओर चलते हैं। हमारे आगे की पंक्तियों में है कि अस्या तुलस्याः महिमा चिकित्सा क्षेत्रे अपि गरीयसी। अस्या तुलस्याः महिमा चिकित्सा क्षेत्रे अपि गरीयसी, यानी इस तुलसी की महिमा, अस्या इस तुलसी महिमा महिमा चिकित्सा क्षेत्रे चिकित्सा के क्षेत्र में भी, अपि का अर्थ भी, गरीयसी का अर्थ है श्रेष्ठ। इस तुलसी की महिमा चिकित्सा के क्षेत्र में भी श्रेष्ठ है। इस तुलसी की महिमा चिकित्सा क्षेत्र में भी श्रेष्ठ है। तुलसी पत्राणि चेत जले निक्षिप्यतेन जले स्नायते तत्तुम त्वग्न रोगान नाशयति। तुलसी पत्राणि तुलसी की चेत यानी उस जले जल में निक्षेप डालकर तेन उस जलेन जल से स्नायते स्नान करते हैं, तत् तो त्वग्न रोगान त्वचा संबंधित रोग नाशयति नाश होता है। तुलसी के पत्ते यदि उस जल में डालकर उस जल से स्नान करें तो त्वचा संबंधित रोग भी नष्ट हो जाते हैं। आगे है प्रभात वेलायाम जले निक्षिप्तेन जलेन स्नायते। तो ये है कि प्रभात वेलायाम प्रथम तुलसी पत्राणाम सेवनम हृदय रोगे लाभकारी भवति। प्रभात वेलायाम सुबह के समय प्रथमम प्रथम तुलसी पत्राणाम तुलसी की पत्ती सेवनम सेवन करने से हृदय रोगे हृदय रोग के लाभकारी भवति लाभदायक होता है। सुबह के समय पहले तुलसी का पत्ती का सेवन करने से हृदय रोग से लाभकारी होता है, हृदय रोगों के लिए लाभकारी होता है। आगे है तस्या पत्राणि पिष्ट्वा जम्बीररसेन समुखे लेपनेन वदनस्य कांतिवर्धन। तस्या उस पत्राणि पत्ते पिष्ट्वा पीस कर जम्बीर रसेन यानी जम्बी मतलब नींबू का रस, सा क्या अर्थ होता है साथ, मुखे मुख पर लेपनेन यानी लेप की तरह लगाने से वदनस मुख का कांति का अर्थ होता है चमक वर्धते बढ़ती है। यानी उस पत्ते को पीस कर नींबू के रस के साथ मुख पर लेप लगाने से मुख की चमक बढ़ती है। तुलस्या निर्मित क्वाथ कफजन्य दोषम कासम च दूरी करोति। तुलस्या निर्मित, तुलसी तुलसी निर्मित बनी क्वाथ चाय या काढ़ा कह सकते हैं। कफ कफ दोष दोषम दोषम का अर्थ दोष, कासम खांसी, च का अर्थ है और दूरी करो दूर करती है। यानी यहाँ पे है तुलसी से बनी चाय या काढ़ा, जिसे हम चाय भी कहते हैं या फिर काढ़ा भी कहते हैं। तुलसी से बनी चाय कफ और खांसी जैसे रोगों को दूर करता है। मूल पत्र वृंत पुष्प बीज निर्मितेन तुलस्याः पंचांगनेन वात रोगस्य संधि पीड़ा नष्टी भवति। संधि पीड़ा नष्टी भवति। यानी पंचाग्नि, यह हमारा मूल पत्र वृंत, ये मूल पत्र वृंत पुष्प यानी मूल पत्र वृंत पुष्प बीज है। ये ये पांच निर्मित इनसे पांच, इन पांचों से बने हुए तुलसी के यानी पंचाग्नि यानी पांच अंगों से बने हुए वात रोग यानी गठिया रोग, संधि पीड़ा यानी उससे संबंधित पीड़ा नष्ट भवती, नष्ट हो जाता है। यानी इन पांचों से बने हुए तुलसी के पंचाग्नि से गठिया रोग का संबंधित पीड़ा नष्ट हो जाता है। यानी कौन कौन से मूल पत्र वृंत पुष्प बीज हैं। तुलसी की इन पांचों अंगों से बने हुए से जो हमारे गठिया रोग होते हैं ये हमारा उनसे नष्ट हो जाता है। आगे है हमारा कि न किंचिदाश्चर्यम यत ईदृशी गुण संपन्ना तुलसी भारत देवी पदे प्रतिष्ठा सुपूजिता च। न का अर्थ नहीं, किंचित आश्चर्य यानी कोई आश्चर्यजनक, यत की ईदृशी ऐसी गुण गुण संपन्ना संपन्न तुलसी तुलसी भारतीय भारतीयों द्वारा देवी देवी पदे यानी पद पर प्रतिष्ठिता प्रतिष्ठित या विद्यमान सुपूजिता यानी पूजी जाती हैं चकर्थ। और कोई आश्चर्य नहीं है कि ऐसे गुण संपन्न तुलसी भारतीयों द्वारा देवी के पद पर पूजी, ठीक है, प्रतिष्ठा और पूजी जाती हैं। यानी आपने देखा है कि हमारे भारत देश में तुलसी को देवी के समान मानते हैं, तो तुलसी की पूजा लोग करते हैं। नित्य प्रातः उठकर लोग माता तुलसी की पूजा करते हैं। तुलसी की पत्ती जो होती है वह हमेशा शुद्ध और स्वच्छ मानी जाती है। आगे है, प्रत्येके गृहे सुलभ यस्या पादपः तस्य तुलस्यै नमः। प्रत्येके यानी प्रत्येक गृह घर में सुलभ सुलभ यस्या जिसका पादपः पौधा तस्य यानी उस तुलसी को नमः नमस्कार है। प्रत्येक घर में सुलभ जिसका पौधा उस तुलसी को नमस्कार है। यानी आपने देखा होगा हर भारतीयों के घर पे तुलसी का पौधा पाया जाता है। क्योंकि आपने देखा होगा तुलसी के पौधों को पशुओं पशु जो होते हैं वो नुकसान यानी क्षति नहीं पहुंचाते हैं। यानी आप तुलसी के पौधे को कहीं भी लगा देंगे, वो हरा भरा रहेगा तो वह आपके लिए हमेशा लाभदायक ही लाभदायक है। तो बेटा आपको तुलसी के बारे में पढ़ाया गया, इन तुलसी की महिमा का बखान इसमें किया गया है। तो आपको इस जितनी भी पंक्तियाँ हैं, सभी पंक्तियों के आपको अर्थ आने चाहिए। Okay, thanks.